आज हम लोग शाही पनीर बनाएँगे। चलिए, अब उसका शुरुआत करते हैं। मैंने एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए डाल दिया है। अब उसमें दो चम्मच देसी घी डालेंगे, क्योंकि शाही पनीर है, इसीलिए अंदाज भी तो शाही ही होना चाहिए ना। इसमें बारह तेरह काजू और बारह तेरह बादाम डाल करके अच्छे से इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। आप इसमें किशमिश भी डाल सकती हैं, अगर आपको अच्छा लगता है तो। उसके बाद मैंने 200 ग्राम का पनीर लिया है, उसको टुकड़ों में काट लिया है। आप जिस तरह काटना चाहिए आप काट करके और थोड़ा ही देर तक भूनें। इस भुनने से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। देखिए एकदम थोड़ा देर चला करके एक दो बार और फिर इसको हम लोग निकाल लेंगे। ज़्यादा फ्राई करेंगी तो ये चिम्मट जैसा हो जाएगा आपका पनीर। इस तरह से हम लोग निकाल लेंगे। फिर मैंने दो बड़े प्याज को काट काट लिया है, बड़े टुकड़ों में ही इसको काटा है, उसको भी हम फ्राई कर लेंगे घी में ही। और बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, पिंक, हल्का पिंक हो जाएगा, फिर इसको हम लोग प्याज को निकाल लेंगे। ये ना बहुत ही झटपट बन जाता है। इसको बराबर से आप चलाते रहिए और जब थोड़ा पिंक हो जाएगा इसको चल, आपको होने में दो तीन मिनट लग जाता है इसको अच्छे से तैयार होने में। देखिए, अब मेरा ये रेडी हो गया है। अब इसको भी हम लोग निकाल लेंगे। इसको हम लोग साइड में कर लेंगे सारा प्याज को, ताकि सारा घी इसका कढ़ाई में ही रह जाए। इस तरह से एक मिनट छोड़ करके फिर इसको प्लेट में हम लोग निकाल लेंगे। इस तरह से पूरा घी निकल जाता है। देख, क्या कहता है, आपका घी मतलब कि इधर बर्बाद नहीं होगा। इस तरह से सारा हम लोग निकाल लेंगे। अब मैंने हल्दी पाउडर, सब्जी मसाला सब एक एक टीस्पून लेंगे। मिर्च पाउडर भी एक टीस्पून लेंगे। हम लोग को तीखा थोड़ा ज़्यादा पसंद है। अब मैंने ब्लैक पेपर लिया है आधा टीस्पून। यहाँ पे मैंने तेज़पात, जीरा और मिर्ची को डाल करके, हरा मिर्ची, रेड मिर्ची दोनों है। अब इसमें थोड़ा सा हम लोग जिंजर को भी डाल देंगे। एक चम्मच जिंजर है। इसमें गार्लिक हम लोग नहीं देंगे। अब इस तरह से इसको हाफ़ के जी इसमें दूध डालेंगे हम लोग और तब फिर सूखा हुआ मसाला इसमें डाल देंगे ताकि मसाला जले नहीं और इसको अच्छे से भूनेंगे हम लोग।
इस तरह से चलाते जाएँगे। देखिए कितना अच्छा से मसाला भुना गया है मेरा। अब इसमें हम लोग फ्रेश क्रीम डालेंगे। इसमें पानी का इस्तेमाल हम लोग नहीं करेंगे, क्योंकि शाही पनीर है तो शाही जैसा ही रहना चाहिए। फ्रेश क्रीम अगर आपके पास नहीं है तो दो तीन दिन का छाली आप रख लीजिए, फिर इसमें थोड़ा सा दूध डाल करके मिक्सी में चला लीजिए, फ्रेश क्रीम आपका तैयार हो जाएगा। अब इसमें हम लोग गरम मसाला डालेंगे, आधा टीस्पून। अब देखिए, शाही पनीर हम लोग का एकदम रेडी हो गया है। अब जो हम लोग पहले से तल के रखे थे, वो इसमें डाल करके एक दो मिनट के लिए इसमें चला लेंगे। बस ज़्यादा नहीं रखना है, दो मिनट और थोड़ा सा ढक के भी थोड़ा सा रख लेंगे, फिर एकदम रेडी हो जाएगा हम लोग का। देखिए कितना झटपट बन जाता है शाही पनीर, और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। आप जो मार्केट में खाती हैं उससे ज़्यादा टेस्टी घर का लगता है शाही पनीर। बस कम करके दो मिनट ही रखें। देखिए एकदम रेडी हो गया है। अब शाही पनीर है तो शाही अंदाज से ही इसको सर्व करेंगे हम लोग। देखिए अब इसका हम लोग प्लेटिंग करेंगे। तेज़पात को हटा करके देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब इसके ऊपर से हम लोग फ्रेश क्रीम भी डाल देंगे। देखिए बहुत अच्छा लग रहा है ना देखने में, खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। आप कभी इस तरह बना के खा के देखिए। जो बच्चे हॉस्टल में रहते हैं वो भी बना सकते हैं, इसमें मिक्सी का भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है और बहुत जल्दी और बहुत टेस्टी बनता है। इस तरह आप भी बना करके खाइए, खिलाइए। और मेरा रेसिपी आपको कैसा लगता है हमें ज़रूर बताइए। मेरा रेसिपी को देखने के लिए thank you और लाइक करने के लिए भी।